Hello friends, welcome to Raj Malhotra IAS Academy. My name is Rahul Singla. NCERT through MCQ series में आपका स्वागत है। जैसे कि लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था राजपूत एंड अरब इन्वेजन को, तो वो हमने टाइम पीरियड जो डिस्कस किया था that was around six to twelve century. आज उसी टाइम पीरियड को आगे बढ़ाते हुए आज हम स्टार्ट करते हैं दिल्ली सल्तनत को लेके कि दिल्ली सल्तनत में कौन-कौन से रूलर्स आए थे और उनके रिलेटेड जो भी हमारी एनसीईआरटी से क्वेश्चन बनते हैं उनको डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। ठीक है जी, पहला क्वेश्चन हमारा है who is the founder of Mamluk dynasty. क्या क्वेश्चन है? Who is the founder of Mamluk dynasty? First option is Aram Shah, second Iltutmish, third Qutubuddin Aibak and D Alauddin Masood Shah. याद रखना, जब हम दिल्ली सल्तनत की बात करते हैं तो दिल्ली सल्तनत में पाँच डायनेस्टीज आई थी। कितनी डायनेस्टीज आई थी? पाँच डायनेस्टीज आई थी, जिनमें से एक थी ममलूक डायनेस्टी, जो सबसे पहली डायनेस्टी थी, that was Mamluk dynasty. और वो बेसिकली कौन सी डायनेस्टी थी? स्लेव डायनेस्टी थी। उसे हम क्या कहते हैं? स्लेव डायनेस्टी। अगर हम दूसरी बात करें तो बेसिकली खिलजी डायनेस्टी थी, थर्ड वाज हमारी तुगलक डायनेस्टी, फोर्थ वाज हमारी, अ, Sayyid dynasty and fifth was Lodi dynasty. तो हमारे पास पाँच डायनेस्टी आई हैं दिल्ली सल्तनत के अंदर। तो पहली डायनेस्टी के बारे में पूछ रहे हैं कि कौन सा इसका फाउंडर था, किसका? ममलूक डायनेस्टी का। याद रखना, ममलूक डायनेस्टी को हम इल्बारी डायनेस्टी भी बोलते हैं। तो वीडियो पॉज करके इसका फटाफट आंसर दे सकते हैं। तो इसका सही आंसर क्या है? सही आंसर है इसका कुतुबुद्दीन ऐबक। बेसिकली दिल्ली सल्तनत का रूल जो एस्टेब्लिश होता है वो किसके थ्रू होता है? कुतुबुद्दीन ऐबक से, जब वो फाउंड क्या करता है? ममलूक डायनेस्टी। तो याद रख लेना, पहला रूलर कौन था दिल्ली सल्तनत का? That was Qutubuddin Aibak. वो इनिशियली जो उसकी पावर थी वो लाहौर में थी, पर लेटर उसने शिफ्ट कहां पे कर ली? दिल्ली के पास। तो पहले उसकी कैपिटल थी लाहौर, फिर उसकी कैपिटल क्या हो गई? दिल्ली। याद रखना, क्योंकि वो एक इल्बारी डायनेस्टी से साथ स्लेव डायनेस्टी से था, जिसकी वजह से नोबल्स के बीच में उसको रिकॉग्नाइजेशन नहीं मिल रही थी, तो उसने कोशिश करी कि नोबल्स को अपनी साइड पे अट्रैक्ट कर सके, उनको खुश कर सके। तो he was in favour of charity. क्या करता था वो? चैरिटी करता था, जिसकी वजह से वो नोबल्स को अपनी साइड पे जीत सके, जिसकी वजह से उसे टाइटल भी मिला by the name of Lakh Bakhsh. किसका टाइटल मिला? लख बख्श। लख बख्श वो बख्श वो आदमी होता है जो बहुत ज्यादा चैरिटी करता है। तो कुतुबुद्दीन ऐबक हमारा फर्स्ट फाउंडर था ममलूक डायनेस्टी का, क्योंकि उसने अपने आप की रिकॉग्नाइजेशन करानी थी as a king from a slave, जिसकी वजह से वो चैरिटी करता था। इस चैरिटी की वजह से उसको एक नाम मिल गया, that was लख बख्श। आप इसका सोर्स दे सकते हैं new NCERT chapter third page number thirty one. Next question, consider the following statements regarding Qutub Minar. तो कुतुब मीनार के बारे में है ये स्टेटमेंट्स, हमें बताना है कि इनमें से सही कौन सी है और गलत कौन सी है। पहली स्टेटमेंट क्या है? This minar was built by two sultans.
क्या कह रहे हैं? This Minar was built by two sultan sultan Qutubuddin Aibak and Iltutmish. Second, the minar is made up of red sandstone with white marble on the top floor. तो दो चीजें हैं, कह रहे हैं कि पहला कुतुब मीनार को दो सुल्तान ने बनाया था, कुतुबुद्दीन ऐबक एंड इल्तुतमिश। दूसरा कि मीनार रेड सैंडस्टोन का बना है with white marble on the top floor. तो क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, which of the above statements is or are correct? A one only, B two only, C both one and two and D neither one nor two. तो इसका सही आंसर क्या है? बोथ ऑप्शंस आर करेक्ट. याद रखना, जब हम कुतुब मीनार की बात करते हैं, इसकी जो फाउंडेशन रखी थी वो फाउंडेशन किसने रखी थी इस कुतुब मीनार की? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे याद रख लो कि कुतुब मीनार की फाउंडेशन रखी किसने थी? हमारे कुतुबुद्दीन ऐबक ने। और कुतुब मीनार कंप्लीट किसने करवाया था? इल्तुतमिश ने। दो चीजें हैं, फाउंडेशन किसने रखी थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। और इसको कंप्लीट किसने करवाया था? इल्तुतमिश ने। और बेसिकली ये जो कुतुब मीनार बनाया गया था, it was made in the honour of famous Sufi saint. उनका नाम क्या था? ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी। क्या नाम था? ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी फेमस सूफी सेंट थे, उन्हीं के नाम से नाम पड़ा है इस इमारत का क्या? कुतुब मीनार। क्लियर है इतनी बात? तो यहाँ पे दो चीजें याद रख लेना कि पहले हमारे कुतुबुद्दीन ऐबक थे और फिर कौन थे? इल्तुतमिश। ये सिर्फ दो ही रूलर्स नहीं थे दिल्ली सल्तनत के जो कुतुब मीनार के साथ इन्वॉल्व थे, उसमें एक रूलर और आएँगे आने वाले टाइम में हम पढ़ेंगे। फिफ्थ फ्लोर जो बनाया था वो फिरोज शाह तुगलक ने बनाया था। किसने बनाया था? Fifth floor was added by Firoz Shah Tughlaq. तो क्वेश्चन में पूछा क्या गया था कि स्टार्टिंग किसने करी और कंप्लीट किसने करवाया, तो कुतुबुद्दीन ऐबक एंड इल्तुतमिश। तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है? करेक्ट है। सेकंड स्टेटमेंट क्या थी कि मीनार किस चीज का बना हुआ है, तो मीनार दोनों का यूज करा गया है, रेड सैंडस्टोन का भी यूज किया गया है और व्हाइट मार्बल का भी यूज किया गया है। इनिशियली किस चीज से बना था? रेड सैंडस्टोन से, बाद में किससे बना था? व्हाइट मार्बल से। तो दोनों स्टेटमेंट्स ही हमारी करेक्ट हैं, that is both one and two. इसका आप सोर्स देख सकते हैं, new NCERT our past, chapter number third, page number thirty six. Next question, consider the following statement regarding the era of Balban. याद रखना बलबन एक रूलर था जो बेसिकली हमारा रूलर था हमारी इल्बारी डायनेस्टी का या ममलूक डायनेस्टी का। तो पहली स्टेटमेंट क्या है? Ghiyasuddin Balban, also known as Ulugh Khan, strengthened his position by marrying his daughter to Sultan Nasiruddin Mahmud. तो सुल्तान थे नसीरुद्दीन महमूद, उनसे उसने अपनी बेटी की शादी करवा दी। पहली statement. Second, he created a new class of ruling elite of 40 powerful military leaders. क्या स्टेटमेंट है? He created a new class of ruling elite of 40 powerful military leaders, जिनको क्या कहा जाता है? चहल गनी।
Third statement, he introduced the Persian festival of Nowruz to impress the nobles and people with his wealth and power. तो तीन स्टेटमेंट्स है हमारे पास, हमें बताना है इनमें से करेक्ट कौन सी है। पहला option one and two, B option two only, C one and three and D one two and three. तो आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए फटाफट। हम इसके आंसर की तरफ चलते हैं। तो पहली बात, सेकंड स्टेटमेंट को देखते हैं कि उसने एक न्यू रूलिंग क्लास बनाई जिसे हम कहते हैं चहलगनी, जिसमें कितने लीडर्स थे? चालीस। हाँ, एक क्लास बनी जरूर थी चहलगनी, बट वो बलबन ने नहीं बनाई थी। वो किसने बनाई थी? इल्तुतमिश ने। किसने बनाई थी? इल्तुतमिश ने, जिसकी वजह से हमारी सेकंड स्टेटमेंट क्या हो जाती है? इनकरेक्ट। अगर हम देखें सेकंड स्टेटमेंट को एलिमिनेट कर दें तो ऑप्शन कौन सी बचती है? ऑप्शन बचती है सिर्फ सी वन एंड थ्री। तो अब देखो पेपर में बहुत सिंपल होता है कई बार क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना। अगर आपको एक स्टेटमेंट पता है कि करेक्ट है या नहीं है, तो कई बार क्वेश्चंस हमारे सॉल्व हो जाते हैं ऑप्शंस को एलिमिनेट करने में। इसका मतलब क्या है? फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन क्या है? करेक्ट है। कि गयासुद्दीन बलबन ने अपनी बेटी की शादी किससे कराई? नसीरुद्दीन महमूद से, और उन्होंने एक पर्शियन फेस्टिवल को शुरू करा, that was नैरोस। तो वन एंड थ्री करेक्ट है, सेकंड गलत है, क्योंकि इल्तुतमिश था जिसने क्या बनाई थी? फोर्टी पावरफुल लीडर्स की इलाइट क्लास, जिसे हम क्या बोलते हैं? बेसिकली चहलगनी। क्लियर है जी? और इसका सोर्स क्या है? Old NCERT by Romila Thapar, chapter number fourth, page number thirty seven. Next question, consider the following statements regarding Mongol attacks. Consider the following statements regarding Mongol attacks. पहला क्या है? Mongol attack on the Delhi Sultanate increased during the reign of Alauddin Khilji and in the early years of Muhammad Tughlaq. याद रखना खिलजी डायनेस्टी के बाद रूल किसका आया था? तुगलक डायनेस्टी का। तो कह रहे हैं मंगोल का अटैक शुरू हुआ अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे और वो बढ़ता गया तुगलक के टाइम पे। ठीक है जी। सेकंड स्टेटमेंट क्या कह रही है? This forced the two rulers, rulers to mobilize a large standing army in Delhi, which posed a huge administrative challenge. कहते हैं इसकी वजह से उनको बहुत ज्यादा आर्मी मेंटेन करके कहां रखनी पड़ती थी? दिल्ली में, जो कि एक बहुत ज्यादा क्या था? एडमिनिस्ट्रेटिव चैलेंज था। तो क्वेश्चन क्या है? Which of the above statements is or are correctly matched? A one only, B two only, C both one and two and D neither one nor two. याद रखना जब हम अलाउद्दीन खिलजी की बात करते हैं, he fought bravely with what Mongols. उसकी जो पॉलिसी थी उसे हम बोलते हैं ब्लड एंड आयरन पॉलिसी। क्या बोलते हैं? Blood and iron policy. तो याद रखना कि जो पहली स्टेटमेंट है यहां पे क्या है? बिल्कुल करेक्ट है। मंगोल का अटैक बड़ा किसके टाइम पे था? अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे और स्टार्ट हुआ था, और in the early years of Muhammad Tughlaq's rule. Second statement भी बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि इतने बड़े अटैक को आपको फेस करना है तो उसके लिए आपको स्टैंडिंग आर्मी भी बहुत ज्यादा मेंटेन करनी पड़ेगी। तो क्वेश्चन में पूछा गया गया which of the following are correct, तो C option is both one and two. Clear है जितनी बात। आप इसका सोर्स देख सकते हैं क्या है? New NCERT our past, chapter number third, page number forty. Clear है जी।
Next question, which of the following statements regarding Razia Sultan is not correct? याद रखो रजिया सुल्तान आपने बहुत बार सुना होगा बुक्स में, मूवीज के अंदर बहुत बार इनका नाम आया है, ठीक है। ये हमारी लास्ट एंड ओनली रूलर थी, अगर मैं बात करूँ किसकी, दिल्ली सल्तनत की। दिल्ली सल्तनत की अगर मैं बात कर रहा हूँ तो ओनली वुमेन रूलर कौन सी थी, रजिया सुल्तान। तो पहली स्टेटमेंट क्या है, she appointed an Abyssinian slave Yaqut as a master of royal horses. तो यहाँ पे एक कंट्री का नाम लिया गया अब्सीनिया। अब फटाफट बताइए ये आज की मॉडर्न डे कंट्री कौन सी है। Second statement, she discarded the female apparel and held the court with her face unveiled. Second statement क्या है, she discarded the female apparel and held the court with her face unveiled. Third statement, she was the first woman ruler of Indian subcontinent. याद रखना इस स्टेटमेंट में क्या है जो आगे बताऊँगा। She was the first woman ruler of Indian subcontinent and D none of the above. तो हमें क्वेश्चन में बताना क्या है, इनमें से करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी नहीं है। पहली स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है कि उसने एक अब्सीनियन स्लेव को अपॉइंट किया था यकूत को, जो क्या था, master of royal horses. Second statement बिल्कुल करेक्ट है, उसने कोई भी प्रैक्टिसेस वो फॉलो नहीं करी जो उसके नोबल्स उसे बोलते थे कि एज अ वुमेन उसे फॉलो करनी चाहिए, बट वो अपने फीमेल अप्रैल को नहीं डालती थी और अपने फेस को भी कवर नहीं करती थी। तो सेकंड स्टेटमेंट हमारी क्या है, करेक्ट है। Third statement, she was the first woman ruler of Indian subcontinent. हमने अभी बोला कि दिल्ली सल्तनत की वही आखिरी रूलर थी, बट वो इंडियन सब कॉन्टिनेंट की पहली रूलर नहीं थी। याद रख लेना, वो फर्स्ट वुमेन रूलर नहीं थी किसकी, इंडियन सब कॉन्टिनेंट की। तो ये स्टेटमेंट क्या है, इनकरेक्ट है। तो सही आंसर क्या है, आंसर सी, क्योंकि रजिया सुल्तान के टाइम पे, उस टाइम पे मेडाइवल में एक रूलर थी कौन, दीदा ऑफ कश्मीर, और रुद्रमन देवी वरंगल में भी राज कर चुकी है कब, थर्टीन सेंचुरी में। तो she was not the only ruler, कौन सी वुमेन, किसकी, इंडियन सब कॉन्टिनेंट की। तो क्लियर है इतनी बात। तो ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट थी, बाकी दो स्टेटमेंट्स करेक्ट थी। तो आंसर क्या हुआ, आंसर सी। आप इसका सोर्स देख सकते हैं, new NCERT chapter third page number thirty three. Next question, consider the following pairs regarding officials appointed by Muhammad Tughlaq. हमें पेयर्स देखने हैं regarding officials appointed by Muhammad Tughlaq. तो कुछ नाम है, अजीज खुमार, फिरोज हजम, मनका तबक, गार्डनर, लादा एंड पीरा। तो पूछ रहे हैं which of the following are correctly match. तो इनके साथ इनके ऑक्यूपेशन है जैसे wine distiller, barber, cook and gardener. तो हमें बताना है इनमें से करेक्टली मैच कौन सा है। याद रख लो कि ये मैंने क्वेश्चन यहाँ पे क्यों डाला है। ये क्वेश्चन डालने का मेन मकसद ही ये है क्योंकि पेपर में कई बार इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, तो हमें हर चीज के लिए प्रिपेयर होना है। तो बहुत ही फैक्चुअल और रट्टे वाला क्वेश्चन है, तो आप अटेम्प्ट करने की कोशिश कीजिए, बट इस तरीके के क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चन में पूछा क्या गया है, which of the above pairs are correctly match. अगर हम इसके आंसर की तरफ चलें, आंसर क्या है, answer D, that is all are correctly match. तो ये सब अकाउंट बता कौन रहा है कि हमारे जो अजीज खुमार वाइन डिस्टिलर थे, फिरोज हाजम बार्बर थे, मनका तबक कुक थे, गार्डनर्स लादा और पीरा थे, उसको बता कौन रहा है, जियाउद्दीन बरानी। कौन बता रहा है, जियाउद्दीन बरानी, जो कि बेसिकली अकाउंट लिखता है फोर्टीन सेंचुरी हिस्ट्री का। उन्होंने ये बताया है कि उस टाइम पे सुल्तान इतने इनकेपेबल हो गए थे कि उन्होंने अपने बाकी नीचे के लिए अपॉइंटमेंट्स करनी स्टार्ट कर दी थी। नीचे के लिए क्या करनी शुरू कर दी थी, और अपॉइंटमेंट्स करनी स्टार्ट कर दी थी, क्योंकि अब उनकी कैपेसिटी टू रूल खत्म होनी शुरू हो चुकी थी। तो बेसिकली अगर हम बात करें तो ये ये आदमी थे और ये ये इनकी क्या थी, ऑक्यूपेशंस थी, जो उनको कौन बता रहा है हमें mid fourteen century chronicler, that is Barani. अब इसका सोर्स देख सकते हैं, new NCERT our past chapter two page chapter third page number thirty eight. Clear है जी इतनी बात। Next question, which of the following pairs of dynasties and their capitals are correctly match. तो पूछ रहे हैं कि कुछ हमारे पेयर ऑफ डायनेस्टीज हैं और उनके साथ में उनकी क्या है, कैपिटल है। तो हमें बताना है इनमें से करेक्टली मैच कौन सी है। पहला है Yadav Devagiri, second Kakatiyas Warangal and third है होयसलास द्वार समुद्र। तो हमें बताना है इसमें सही स्टेटमेंट क्या है। तो पहला ऑप्शन है वन एंड टू, सेकंड है two and three, C one and three and D all of the above. अब फटाफट इसका आंसर दीजिए, हम इसके सोल्यूशन की तरफ चलते हैं। आंसर क्या है, ऑल ऑफ द अबव. याद रखना अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे उसने पूरे डेक्कन के ऊपर रूल कर लिया था। डेक्कन पे रूल करने का उसका सबसे बड़ा जरिया क्या था, that was Malik Kafur. कौन था उसका, मलिक कफूर। आपने मूवी देखी होगी पद्मावत, उसमें जो एक मलिक कफूर नाम का कैरेक्टर दिखाया गया है जो बेसिकली साउथ से आता है, अटैक करके आता है और वहां की बहुत सारी वेल्थ को अपने साथ लेके आता है। तो वो वही मलिक कफूर होता है जो इंडियन डायनेस्टीज के ऊपर अटैक करके आता है और उनके ऊपर अपनी विक्ट्री करके आता है। तो उनमें से चार कौन सी थी बेसिकली, देवगिरी जिसके रूलर्स कौन थे, यादव्स, वरंगल के कौन थे, ककातियास, द्वार समुद्रा के कौन थे, होयसलास, एंड मदुराई के क्या थे, पांड्यास। तो हमारे क्वेश्चन में तीन पूछे गए थे पहले, तो तीनों ही क्या थे, करेक्ट थे, जिसकी वजह से आंसर क्या है, डी ऑप्शन। इसका सोर्स देख सकते हैं, old NCERT by Romila Thapar, chapter fourth, page number forty. Next question, consider the following statements regarding Alauddin Khilji. Alauddin Khilji के रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन है because he was the most important ruler of Khilji dynasty, because इसकी एडमिनिस्ट्रेशन इतनी स्ट्रांग थी कि उसने मिडल मैन को रिमूव कर दिया था बिटवीन पेजेंट्स एंड कस्टमर्स के बीच में, कंज्यूमर्स के बीच में। तो अलाउद्दीन खिलजी बहुत इंपॉर्टेंट रूलर हुआ है अगर हम बात करते हैं दिल्ली सल्तनत की। तो पहला क्वेश्चन है, he was the first to introduce Nowroz in sultanate court. Second, he started branding of horses. Third, he implemented the policy of direct land revenue collection from peasants. तो कह रहे हैं कि डायरेक्ट लैंड रेवेन्यू उसने पेजेंट से स्टार्ट कर दिया। सेकंड, ब्रांडिंग ऑफ हॉर्स की, और third, first statement, he was the first to introduce Nowroz. तो याद रखना जो नौरोज वगैरह फेस्टिवल थे इन्होंने शुरू नहीं किए थे, किसने शुरू किए थे, बलबन ने, जो हमने हमने पहले क्वेश्चंस में देखा है कि कौन सा रूलर था जिसने नौरोज फेस्टिवल को इंट्रोड्यूस किया था, जो कि बेसिकली एक पर्शियन फेस्टिवल है, वो किसने किया था? बलबन ने। तो पहली स्टेटमेंट क्या हो गई? गलत। तो बची कौन सी? टू एंड थ्री। तो हमारी दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं कि उन्होंने ब्रांडिंग ऑफ हॉर्सेस को स्टार्ट किया था, जिस सिस्टम को कहते हैं दाग सिस्टम। एक सिस्टम आया था चेहरा सिस्टम, दूसरा क्या था? दाग सिस्टम, जिनके ऊपर स्टैंप लगाई जाती थी। तो वो बेसिकली चेक करने के लिए होता था, ठीक है, चेकिंग के लिए ऊपर होता था। तो ब्रांडिंग ऑफ हॉर्सेस किसने स्टार्ट करी थी? अलाउद्दीन खिलजी ने। और डायरेक्ट लैंड रेवेन्यू कलेक्शन भी किसने किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। तो सेकंड एंड थर्ड क्या है? करेक्ट है। फर्स्ट इनकरेक्ट है। आंसर क्या हुआ? B option. इसका सोर्स देख सकते हैं, new NCERT our past chapter two page number third and chapter third page number thirty nine. Next question, which of the following statement is not correct regarding Muhammad bin Tughlaq? याद रखना है ये बहुत ही फेमस रूलर हुआ है। अगर हम तुगलक डायनेस्टी की बात करते हैं, खिलजी डायनेस्टी की बात करते हैं तो अलाउद्दीन खिलजी का नाम आता है। तुगलक की बात करते हैं तो एक नाम आता है किसका? मोहम्मद बिन तुगलक का। इसको एक निकनेम भी है, इसे बोला जाता है वाइजेस्ट फूल। क्या बोला जाता है? वाइजेस्ट फूल। आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए इसे वाइजेस्ट फूल क्यों बोला जाता है। उतनी देर तक हम क्वेश्चन को पूरा पढ़ते हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट है, he believed in the geopolitical unity of India. Second, he opened up the administration to all people on the basis of meritocracy. Third, he was the first to introduce token currency in the whole world. D, none of the above. तो इनमें से पूछ रहे हैं क्वेश्चन में कि नॉट करेक्ट कौन सी है, तो हमें बताना है इनमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है। अगर हम सी ऑप्शन की तरफ जाएं, ये क्या है? नॉन करेक्ट। ये करेक्ट नहीं है क्योंकि ये पहले नहीं थे जिन्होंने टोकन करेंसी को इंट्रोड्यूस किया था। बेसिकली टोकन करेंसी को इंट्रोड्यूस किसने किया था? कुबलई खान ने। किसने इंट्रोड्यूस किया था? कुबलई खान ने। कुबलई खान से आइडिया लेके इन्होंने स्टार्ट करा था क्या? मोहम्मद बिन तुगलक ने टोकन करेंसी का कंसेप्ट। तो पहले नहीं थे, जिसकी वजह से इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है? ऑप्शन थर्ड। अब देख सकते हैं Kublai Khan of China had already minted token currency. इसका आप सोर्स देख सकते हैं, new NCERT chapter third page number forty one. Next question, match the following departments created by Tughlaq dynasty. क्या क्वेश्चन है? Match the following departments created by Tughlaq dynasty. पहला डिपार्टमेंट ऑफ स्लेव्स बता रखा है, डिपार्टमेंट फॉर चैरिटी बता रखा है, third department for pension and fourth charitable hospital. उस टाइम पे इनके नाम है डिपार्टमेंट्स के कुछ, दरुल शफा, दीवाने बंदगन, सी दीवाने खैरात एंड दीवान इस्तियाक। तो हमें करेक्ट मैच करना है। अगर हम दीवाने स्लेव्स की बात करें तो वो मैच करता है बी ऑप्शन के साथ, that is दीवाने बंदगन। अगर चैरिटी की बात करें तो दीवाने खैरात। तो पहले हमारा क्या है, फर्स्ट का बी है, सेकंड का सी है, तो ऑप्शंस बी या सी बनती हैं। अब हमें देखना है थर्ड या फोर्थ किसके साथ मैच करता है। अगर हम चैरिटेबल हॉस्पिटल की बात करें, उस टाइम पे उसका नाम क्या था, दरुल शफा। तो फोर्थ का क्या है, ए ऑप्शन। तो सही आंसर क्या बन जाता है, B option, that is B C D. तो डिपार्टमेंट फॉर पेंशन कौन सा बना, दीवाने इस्तियाक। तो सही आंसर क्या है इसका, B option. Department of slaves Diwane Bandgan, charity के लिए दीवाने खैरात, पेंशन के लिए इस्तियाक एंड चैरिटेबल हॉस्पिटल के लिए दरुल शफा। इसका आप सोर्स देख सकते हैं, new NCERT our past chapter third page number thirty seven.
नेक्स्ट क्वेश्चन, आज का आखिरी question, consider the following statements regarding Indo Islamic architecture. किसके बारे में बताना है? इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर के बारे में। पहला क्या है? The decorative techniques use mosaic design, pietra dura and arabesque methods. क्या कह रहे हैं कि इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर के टाइम पे mosaic design, pietra dura and arabesque method use हो रहे थे। Second, Minar was a mix of polygonal and circular shapes largely built of red and buff sandstone. क्या था? Minar is a mix of polygonal and circular shapes which is largely built of red and buff sandstone. Question ध्यान से पढ़ो, क्या पूछ रहा है, which of the following statement is और आर करेक्ट। तो ऑप्शंस क्या है? One only, two only, both one and two, neither one nor two. तो सही आंसर इसका क्या है? That is C, both one and two, क्योंकि इसके अंदर इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर के अंदर mosaic design, pietra dura and arabesque techniques use होनी शुरू हो गई थी। और दूसरा, इसके अंदर और भी टेक्निक्स आनी शुरू हो गई थी, डायरेक्ट प्रफूज यूज ऑफ जालीस, और इसी के साथ जो मटेरियल यूज हो रहा था that was red and buff sandstone. तो हमारा सही आंसर क्या है? आंसर सी। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हुआ? आंसर सी। इसका सोर्स देख सकते हैं introduction to fine arts chapter 8 page number 11। ठीक है जी, आज के लिए इतना ही। यही क्वेश्चंस बनते हैं इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर में अगर हम एनसीईआरटी की बात कर रहे हैं। आई होप आप हमारी वीडियोस देख रहे हैं, उनको रिवाइज कर रहे हैं। ठीक है, अगर आपके कोई भी डाउट्स हो बिना आप किसी झिझक के आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए कि अगर आपका कोई भी डाउट हो एनसीईआरटी की सीरीज में। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मुगल एम्पायर को। ठीक है, उसके रिलेटेड ये ये NCERTs में से जो भी पोटेंशियल क्वेश्चंस बनते हैं उनको हम डिस्कस करने की कोशिश करेंगे हमारी नेक्स्ट एनसीईआरटी थ्रू एमसीक्यू सीरीज की लेक्चर में। क्लियर है जी इतनी बात? तो नेक्स्ट टाइम हम मिलते हैं, उतने टाइम तक आप हमारी वीडियोस रिवाइज करते रहिए, ठीक है, पढ़ते रहिए। पेपर को ये मत सोचिए कि पोस्टपोन होने वाला है। अगर आप पेपर दे रहे हैं, नहीं दे रहे हैं तो अपनी तैयारी करते रहिए, अपने सब्जेक्ट्स फटाफट पढ़ते रहिए और NCERTs रिवाइज करते रहिए। और एक और चीज, इस कोरोना वायरस के टाइम पे, कोविड नाइनटीन के टाइम पे जितना हो सके घरों पे रहने की कोशिश कीजिए। ठीक है, जितना ज़्यादा देर आप घरों पे रहेंगे उतना ही ज्यादा हमारा लॉकडाउन सफल होगा। Thank you.